तो व्हाट्सअप गाइस, फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल Stock Market Adda में। तो दोस्तों बात करने वाले हैं स्टील शेयर के बारे में। दोस्तों स्टील क्षेत्र में काम करने वाला एक कंपनी जिसका नाम SAIL है, अभी हम लोग वही स्टॉक को एनालिसिस करेंगे। आपको दोस्तों यहाँ पर टारगेट भी बताएंगे, फंडामेंटल चेक कर भी चेक करके भी दिखाएंगे। तो रिक्वेस्ट है वीडियो को लास्ट तक देखिए। अगर आप हमारे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हो दोस्तों, फ्री में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों मैं जो प्रोडक्ट यूज करता हूँ उसका लिंक आपको नीचे मिलेगा, आप चाहो तो देख सकते हो। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कंपनी का चार्ट पैटर्न। तो चार्ट पैटर्न में हम लोग को देखने के लिए मिल रहा है कंपनी सिक्सटी सिक्स रुपये से में मिल रहा है और करीबन साढ़े तीन परसेंट की गिरावट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पर दिखा है। अगर मैं आपको फाइव डे की चार्ट पैटर्न दिखाऊंगा, साढ़े छः परसेंट की गिरावट, वन मंथ की चार्ट पैटर्न में दस परसेंट की गिरावट, छः महीने की चार्ट पैटर्न में चालीस परसेंट की गिरावट। अगर मैं आपको दिखाऊं फाइव ईयर की चार्ट पैटर्न तो कंपनी यहाँ पर पंद्रह परसेंट की रिटर्न दिया है। दोस्तों कोविड के टाइम में ये शेयर इक्कीस रुपये में मिल रहा था, इक्कीस से डेढ़ सौ रुपये तक ये शेयर गया था, लेकिन अभी गिरावट में मिल रहा है, यानी आपको शेयर डिस्काउंट प्राइस में मिल रहा है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखोगे, ये शेयर यहाँ पर हाई लगाया था दो सौ तिहत्तर दिसंबर 2007 में, उसके बाद बड़ा गिरावट हुआ था, उसके बाद फिर से उठने के लिए कोशिश किया था, उसके बाद गिरावट फिर से उठने के लिए कोशिश किया था। छः रुपया करके लिस्टिंग हुआ था कंपनी मार्केट में 1999 में। और ये स्टील क्षेत्र का तीन नंबर वाला कंपनी है, ठीक है। क्या इस शेयर को खरीदना चाहिए दोस्तों? जरूर से खरीदना चाहिए, ज़्यादा अमाउंट नहीं, छोटा अमाउंट लगाइए, हंड्रेड का टारगेट है। अगर हम लोग एनएसई के डाटा चेक करेंगे, ये शेयर में लास्ट ट्रेडिंग सेशन में सेलिंग आया था, ग्यारह परसेंट की माल उठाया गया है, एक सौ पैंतालीस आई है, सिक्सटी थ्री इसका लो है। कंपनी इंफॉर्मेशन पे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो कंपनी यहाँ पर दोस्तों तेईस मई को डिविडेंड अनाउंसमेंट किया था, रिजल्ट डिक्लेरेशन किया था और अट्ठाईस मार्च को यहाँ मार्च को यहाँ पर डिविडेंड कंपनी दिया है, जो कि अच्छा डिविडेंड है, ठीक है। यहाँ पर जो अनाउंसमेंट होता है ये सोलह मार्च को अनाउंसमेंट हुआ था, जो कि अट्ठाईस मार्च को मिला है और ये डिविडेंड अभी तक नहीं मिला है। डिविडेंड अच्छा देता है कंपनी, प्रमोटर होल्डिंग एक भी शेयर की भी नहीं, जो कि अच्छा बात है। पूरा डिटेल्स में अगर हम लोग शेयर को देखेंगे, B S E N S E दोनों में लिस्टिंग है। सत्ताईस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप कंपनी यहाँ पर भाई रखा है। स्टॉक भी सही है, बुक वैल्यू ट्वेंटी फोर है, बुक वैल्यू यहाँ पर एक सौ इकतीस है, एक सौ इकतीस से नीचे मिल रहा है। आर ओ सी ट्वेंटी फोर है, आर ओ ई ट्वेंटी फाइव है। डिविडेंड कंपनी अच्छा देता है, फेस वैल्यू दस का है, हाई लो देख सकते हो। कर्जा तेरह हज़ार करोड़ का है, लेकिन फिफ्टी थाउजेंड करोड़ का रिजर्व है, एक लाख बीस हज़ार करोड़ का असेट है। कंपनी भी प्रॉफिट में चल रहा है, फ्री कैश रखा है, अर्निंग पर शेयर भी अच्छा है, नेटवर्थ अच्छा है, डिविडेंड पे आउट भी अच्छा देता है, यानी फंडामेंटल हम लोग को स्ट्रॉन्ग नजर आ रहा है। नीचे जाएंगे देखेंगे स्टील क्षेत्र में काम करता है, J S W number one, Tata steel number two, थ्री पर आता है SAIL. कारोबार ठीक ठाक हुआ है, प्रॉफिट चेक करोगे प्रॉफिट में ग्रोथ हुआ है। ईयरली कारोबार भाई ठीक हुआ है, प्रॉफिट चेक करोगे प्रॉफिट में भी ग्रोथ हुआ है, क्योंकि चार हज़ार से बारह हज़ार करोड़ का profit. Compounding growth positive, C A G R थोड़ा नेगेटिव है, रिटर्न ऑन इक्विटी पॉजिटिव है। अगर आप लोग देखोगे एसेट, एसेट में दोस्तों ग्रोथ हुआ है, नेट कैश फ्लो माइनस है थोड़ा। होल्डिंग देखोगे प्रमोटर सिक्सटी फाइव, एफ आई वाले four point five eight, D I वाले दस परसेंट, गवर्नमेंट के पास कुछ भी नहीं है, पब्लिक ट्वेंटी परसेंट। तो ये सारा पैरामीटर छानबीन करने के बाद अगर आप लोग लॉन्ग टर्म की नज़रें लेकर आओगे सिक्सटी सिक्स रुपीज़ से ये शेयर हंड्रेड तक जा सकता है। तो होप करता हूँ इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आएगी। पसंद आएगी दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं कोई नए इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक ले जय हिंद, वंदे मातरम।